सूर्यक यह नाम सुनते ही हमारे मन में एक तेजस्वी, गोल और प्रकाशमान आकरिती का चित्र उभरता है यह हमारे सौर्मंडल का केंद्र है, एक विशाल तारा जिसके चारों और प्रित्वी और अन्य ग्रह परिक्रमा करते हैं सूर्य ना केवल हमारे ग्रह को प्रकाश और गर्मी प्रदान करता है, बलकि यह प्रित्वी पर जीवन के अस्तित्व के लिए भी आवश्चक है इस वीडियो में हम सूर्य के अतीत, वर्तमान और भविश्य के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, साथ ही इसके सामाजिक, सांस्कृतिक, नैतिक, आर्थिक और राजनीतिक प्रभावों पर भी प्रकाश डालेंगे प्राचीन सभ्यताओं में सूर्य को अकसर एक देवता के रूप में पूजा जाता था मिस्र मेरा, ग्रीस में हेलियोस और भारक में सूर्य देव सभी सूर्य के विभिन रूप थे जिन्हें पूजा जाता था सूर्य के चारों और घूमती प्रिथवी की अवधार्णा को स्विकार करने में मानवता को सदिया लग गई कोपरनिकस, गैलिलियो और केपलर जैसे वैग्यानिकों के योगदान ने हमें सूर्य और उसके सौरमंडल के बारे में हमारी समझ को आकार देने में मदद की आज हम जानते हैं कि सूर्य एक विशाल परमानूर्यक्तर है जो अपने केंदर में हाइडरोजन को हीलियम में बदल कर उर्जा उत्पन करता है यह उर्जा प्रकाश और गर्मी के रूप में प्रित्वी तक पहुँचती है जिससे प्रकाश संशलेशन, जल चक्र और मौसम के पैटर्न जैसे महत्वपूर्ण प्रक्रियाएं संचालित होती है सूर्य की उर्जा का उप्योग सौर पैनलों के माध्यम से बिजली उत्पन करने के लिए भी किया जा सकता है, जो एक स्वच्छ और नवीकर्णी उर्जा स्रोत है वैज्यानिकों का अनुमान है कि सूर्य के पास अभी भी लगभग पांच अरब वर्षों का जीवन शेश है हालाकि सूर्य के अंतिम चरण में यह एक लाल दानव में विस्तारित होगा, संभवत्धा प्रित्वी को भी निगल जाएगा लेकिन उससे पहले सूर्य की उर्जा का उप्योग मानवता की बढ़ती उर्जा जरूर्टों को पूरा करने के लिए किया जा सकता है सौर उर्जा प्राध्योगी की में प्रक्ति के साथ हम एक ऐसे भविश्य की कलपना कर सकते हैं जहां सूर्य हमारी प्राथमिक उर्जा स्रोत बन जाए जिससे हमें जीवाश्म इंधन पर हमारी निर्भरता को कम करने और जलवायू परिवर्तन से निपटने में मदद मिले सूर्य का हमारे जीवन के हर पहलू पर गहरा प्रभाव पड़ता है सामाजिक और सांस्कृतिक रूप से सूर्य ने कला, साहित्य और धर्म को प्रेरित किया है नैतिक रूप से यह हमें सौर उर्जा जैसे स्थाई उर्जा स्रोतों को अपनाने और अपने ग्रह की रक्षा करने की आवश्शक्ता की याद दिलाता है आर्थिक रूप से सौर उर्जा उद्योग रोजगार के अफसर पैदा करता है और आर्थिक विकास को बढ़ावा देता है राजनीतिक रूप से देश सौर उर्जा उत्पादन और वितर्ण पर नियंत्रण के लिए प्रतिस्परधा कर सकते हैं सौर उर्जा को व्यापक रूप से अपनाने में कई चुनोतिया हैं जिनमें उच्च प्रारंभिक लागत उर्जा भंडारण की आवश्यक्ता और सौर पैनलों के उत्पादन से जुड़े पर्यावरणिय प्रभाव शामिल हैं हालाकि इन चुनोतियों का समाधान करने के लिए सरकारे व्यवसाय और व्यक्ति कई कदम उठा सकते हैं सरकारे सौर उर्जा अनुसंधान और विकास में निवेश कर सकती हैं सौर पैनलों की स्थापना के लिए सबसिडी प्रदान कर सकती हैं और सौर उर्जा को बढ़ावा देने के लिए नीतियां बना सकती हैं व्यवसायत सौर पैनलों की लागत कम करने के लिए नवीन तत्नीकों का विकास कर सकते हैं और सौर उर्जा उत्पादों और सेवाओं की एक विस्तृत श्रिंखला की पेशकश कर सकते हैं व्यक्ति अपने घरों और व्यवसायों में सौर पैनल स्थापित करने पर विचार कर सकते हैं उर्जा कुशल उपकरणों का उपयोग कर सकते हैं और उर्जा सन्रक्षन का अभ्यास कर सकते हैं सूर्य एक शक्तिशाली और जीवन डाई तारा है जो हमारे ग्रह और हमारे जीवन को आकार देता है जैसा कि हम भविश्य की ओर देखते हैं सूर्य की उर्जा का दोहन करने की हमारी क्षमता मानवता के लिए एक महत्वपूर्ण मोर साबित हो सकती है सूर्य उर्जा को अपना कर हम एक स्वच, स्थाई और समरिध भविश्य बना सकते हैं न केवल अपने लिए बलकी आने वाली पीडियों के लिए भी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद झाल झाल